हेलो दोस्तों, तो नेक्स्ट हमारा चैप्टर है applied psychrometry and heat load estimation. तो ये बड़ा मजेदार चैप्टर है क्योंकि जो पीछे वाला चैप्टर लगा था तो थोड़ा, थोड़ा सा बोरिंग सा था, तो अब नहीं होगा बोरिंग, अब मजेदार है। Okay, psychrometry chart, psychro, psychrometric chart. तो ये चार्ट बड़ा फेमस है बेटा, बहुत ज़्यादा फेमस है, इसलिए मैं आराम से इसको समझाऊंगा और आपको समझ आ जाएगा, don't worry. Okay, तो हम, मैं इसको समझाने के लिए अलग से पहले बना देता हूं आपको, ताकि ये चीज मैं समझा सकूं अलग से आपको। तो यहाँ पे एक लाइन लगाएंगे और उसके बाद यहाँ पे हमारे पास होगा एक लाइन यहाँ पे आएगी, और इसके बाद हमारे पास यहाँ पे, और फिर यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा, और उसके बाद हमारे पास ये कर्व बनेगा, वो इस तरह से बनेगा, इस तरह से बनेगा। तो ये psychrometric chart में हमारे पास अलग अलग लाइंस है। प्लीज एक एक लाइन को आराम से समझना, जो जो मैं समझा रहा हूं उसको आप साथ साथ बनाएंगे कॉपी पे, और उसके साथ आपको समझ आने लग जाएगा एक एक चीज। अब जो मेरे पास ये देखिए वर्टिकल लाइंस होंगी यहाँ पे, ये वर्टिकल लाइंस जो होंगी वो हमारे पास होंगी ड्राई बल्ब टेम्परेचर की। कौन सी होंगी? ड्राई बल्ब टेम्परेचर, डीबीटी बोल देंगे इसे, डीबीटी। ओके, तो ड्राई बल्ब टेम्परेचर आप भी प्लीज मेरे साथ बना लीजिए इसको, ठीक है, आप जल्दी जल्दी से मेरे साथ बना लीजिए। और ये ना इवनली स्पेस्ड होती है, इवनली स्पेस्ड मतलब एक दूसरे से बराबर दूरी पे होती है, लेकिन मेरे से अगर यहाँ पे नहीं भी बनेगा तो don't worry कि सर आपसे ही तो बना नहीं यहाँ पे, तो क्योंकि ये, ये इवनली स्पेस्ड बनाना थोड़ा मुश्किल है यहाँ पे हो गया। अब दूसरा जो होता है हमारे पास होता है वेट बल्ब टेम्परेचर लाइंस। अब जो वेट बल्ब टेम्परेचर लाइंस है वो हमारे पास थोड़ी सी इंक्लाइंड आ जाती है, वो कुछ इस इंक्लाइंड इस तरह से कि ये कुछ इस तरह से आ जाएगी, इंक्लाइंड आ जाएगी। ये कलर हम दूसरा यूज कर लेते हैं ताकि ये दिखे थोड़ा सा अलग से। ये हमारे पास इस तरह से आ जाएगा। ओके, ये देखिए ये इंक्लाइंड लाइंस हमारे पास इस तरह से आ जाएंगी, और ये होंगी हमारे पास wet bulb temperature lines, wet bulb temperature lines. Please इसको थोड़ा सा देख लेना एक बार, मैं रफली आपको समझा रहा हूं एक बार, ठीक है, और इसके बाद आपको चार्ट में भी समझा दूंगा, क्योंकि ये लाइंस आपको अलग-अलग बतानी बहुत ज्यादा जरूरी है कि ये लाइन कौन सी है, ये लाइन कौन सी है। एक एक करके समझोगे तो आराम से समझ आ जाएगा, नहीं तो ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। ओके, यहाँ पे आ जाते हैं। तो ये वेट बल्ब टेम्परेचर, तो मैं एक बार लिख रहा हूं यहाँ पे, तो ये कौन सी लाइन आ गई, ये आ गई डीबीटी, यहाँ पे लिख दे, यहाँ पे DBT dry bulb temperature line, और ये मेरे पास आ गई वेट बल्ब टेम्परेचर लाइन, ठीक है। अब इसी को ये अगर एक्सटेंड किया जाए ना, इस इन्हीं को अगर एक्सटेंड किया जाए, ऊपर आगे की ओर लेके जाया जाए इस तरह से, ठीक है, तो यहाँ पे अलग हमारे पास आ जाता है, एंथैल्पी की लाइंस भी बन जाती है यहाँ पे, ठीक है। ये एंथैल्पी की लाइंस भी आ जाती हैं कि यहाँ पे एंथैल्पी भी चेक की जा सकती है, आगे अगर चला जाए तो चले जाएं और हम यहाँ पे एंथैल्पी भी चेक कर सकते हैं। तो एंथैल्पी के लिए अगर मैं बनाऊं तो यहाँ पे मैं बना सकता हूँ, अलग कलर से हम बना लेते हैं कि यहाँ पे एंथैल्पी हमारे पास चेक की जा सकती है। तो ये हमारे पास कुछ इस तरह से एंथैल्पी यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है, एंथैल्पी यहाँ पे आ जाएगी, ओके। तो ये सब कुछ जो बना रहा हूं मैं रफली बना रहा हूं, तो डोंट वरी कि सर ये टेढ़ा हो गया, वो इस तरह से हो गया, ठीक है। तो ये एंथैल्पी की लाइन आ गई, यहां मैं लिख देता हूं कि ये एंथैल्पी के लिए है, ये एंथैल्पी के लिए है। एंथैल्पी कहीं पे भी किसी की भी चेक की जा सकती है। ये आ गया एंथैल्पी। अब मेरे भाई हमारे पास क्या है कि एक आ जाएंगी हॉरिजॉन्टल लाइंस। हॉरिजॉन्टल लाइंस जो आ जाएंगी वो हमारे पास स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी की आ जाएंगी। तो वो कौन सी आ जाएंगी हमारे पास, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी की। यहां पे मैं बनाता हूं तो ये हमारे पास स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी की लाइंस है, ये देखिए, ओके। तो ये भी हमारे पास, ये देखिए हॉरिजॉन्टल लाइंस है, ये स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी की लाइंस है। स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी मैंने आपको बताया हुआ है ना, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी मैंने आपको बताया हुआ है क्या होता है, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी की लाइंस आ गई, ये आ गई। अब मेरे पास यहाँ पे लिख देता हूँ इसको, ठीक है, साइड में लिख देता हूँ कि ये स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी है, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी है। अब ये वैल्यूज जो होती हैं वो अलग अलग हमारे पास आएंगी, वो क्या आ जाएंगी हमारे पास, ये अभी सारा कुछ डिस्कस कर लेते हैं। और यहाँ पे अगर टेम्परेचर की बात करें, मैं एक रफली कुछ भी लिख देता हूँ यहाँ पे एक बार, मान लीजिए मैं लिख देता हूँ कि 10 डिग्री, ठीक है, ये लाइन जो सीधी है वो 20 डिग्री, ये 30 डिग्री, ठीक है, ये 30 डिग्री की लाइन है, ये 40 डिग्री की लाइन है मान लीजिए, ये 50 की है, इस तरह से मैं कुछ भी लिख देता हूँ एक बार, ठीक है। एग्जैक्ट वैल्यू तो हमें वहीं से मिलेगी, हमें वहीं से मिलेगी, एक बार समझाने के लिए मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे इस तरह से, ठीक है। अब मेरे पास ये जो लाइंस है हमारे पास वेट बल्ब टेम्परेचर लाइंस जो है, वेट बल्ब टेम्परेचर लाइन, वो मैं लिख देता हूँ, मान लीजिए यहाँ पे लिख देता हूँ 10 डिग्री का है, ये 20 डिग्री का है, ये 30 डिग्री का है, ये 40 डिग्री वाली लाइन है, ये 50 डिग्री वाली लाइन है, ये 60 डिग्री 60 वाली है, ये 70 वाली है, ये 80 वाली है और ये 90 वाली है। इस तरह से चलेंगे। एक आएगा हमारे पास रिलेटिव ह्यूमिडिटी। अब रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो है वो किस तरह से आएगा, वो हमारे पास ये कलर हम ये लेते हैं, ओके, ये हमारे पास जो आ जाएगा वो इस तरह से कर्व बनेगा, ये कर्व है ना, इसके साथ ही चलेगा, ये कर्व होगा, ये देखिए इस तरह से, ये जो कर्व है वो हमारे पास रिलेटिव ह्यूमिडिटी आ जाएगा, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, ओके। तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी हमारे पास इस तरह से आएगा। तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो होती है वो हमारे पास आर एच लिख देंगे, तो ये हमारे पास आर एच रिलेटिव ह्यूमिडिटी, ये हमारे पास परसेंटेज में आएगी। तो ये जो लाइन होती है सबसे ऊपर ये होती है हंड्रेड परसेंट के, और ये मान लीजिए एट्टी परसेंट है, ये मान लीजिए सिक्सटी परसेंट है, ये फोर्टी परसेंट है, ये ट्वेंटी परसेंट है, ये टेन परसेंट है। इस तरह से मैं लाइंस बना देता हूँ। तो पहले तो आप लाइंस को समझ लो, अब आपको पता लगेगा कि फायदा क्या क्या है इसका। फायदा क्या क्या है, हमें कहीं पे आपको वैल्यू दे देगा। मान लीजिए आपको वैल्यू दे देगा कि ड्राई बल्ब टेम्परेचर हमारे पास इतना है, मान लीजिए ड्राई बल्ब टेम्परेचर हमारे पास यहाँ पे है, मान लो कोई वैल्यू मान लेते हैं कि थर्टी डिग्री है, और वेट बल्ब टेम्परेचर दे दिया कि हमारे पास मान लीजिए थर्टी डिग्री है, फोर्टी डिग्री है, मान लीजिए फोर्टी डिग्री है। अब हमारे पास क्या करना पड़ेगा, थर्टी डिग्री वाली लाइन और यहाँ पे हमारे पास फोर्टी डिग्री वाली लाइन, तो यहाँ पे सेम में नहीं आ रहा है क्योंकि मेरे तो एक वो रैंडमली मैंने बनाया, तो मैं यहाँ पे अपने अपने हिसाब से वैल्यू भी तो चेंज कर सकता हूँ ना मैं, तो मैं अपने अकॉर्डिंग वैल्यू चेंज कर लेता हूँ ये, ठीक है, यहाँ पे चेंज कर लेता हूँ। तो ये ड्राई बल्ब टेम्परेचर मान लीजिए हमारे पास फिफ्टी है, मान लीजिए ये फिफ्टी है, और वेट बल्ब टेम्परेचर की लाइन मान लीजिए कोई कोलाइड करिए, ये फोर्टी वाली लाइन कोलाइड करिए। अब देखिए फिफ्टी वाली और ये फोर्टी वाली, ये लाइन दोनों आपस में कहीं पे मैच कर रही है, वो कर रही है, ये देखो ये रही, यहाँ पे मैच कर रही है। इसके अकॉर्डिंग हमें पता लग सकता है क्या कि रिलेटिव ह्यूमिडिटी कितनी है। अब देखिए इस ये वाला लाइन देखेंगे तो हमारे पास ये रिलेटिव ह्यूमिडिटी सिक्सटी और ये फोर्टी, तो इन दोनों के बीच में है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे मान लेते हैं फिफ्टी है, ठीक है, ये सिक्सटी है, ये फोर्टी है, तो ये फिफ्टी आ जाएगा। तो हमें ये पता लग गया कि यहाँ पे जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी है वो फिफ्टी परसेंट है, तो हमें रिलेटिव ह्यूमिडिटी मिल गई, वो मिल गई फिफ्टी परसेंट। और इवन हम ये देख सकते हैं कि इसकी स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी कितनी है, तो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी की लाइन जो ये लाइन पे वैल्यू होगी वो होगा हमारे पास। बात समझ आई? तो हमें कोई वैल्यू दी हो उसके अकॉर्डिंग हम बाकी कंडीशन इसकी निकाली जा सकती है। मान लीजिए मैं ऐसे कुछ कहता हूं, मान लीजिए ये वाली लाइन है, ये वाली लाइन है कि हमारे पास नाइन्टी वाली एक बार मान लीजिए मान लेते हैं, और नाइन्टी वाला ड्राई बल्ब टेम्परेचर है, ड्राई बल्ब टेम्परेचर हमारे पास नाइन्टी है, ठीक है, और नाइन्टी डिग्री है, ड्राई बल्ब टेम्परेचर नाइन्टी डिग्री है, और आगे जाकर यहाँ पर रिलेटिव ह्यूमिडिटी फोर्टी है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो है वो फोर्टी है, फोर्टी परसेंट है। अब देखो नाइन्टी वाली और फोर्टी वाली यहाँ मिल रही है, यहाँ पे मैच कर रही है, इसके अकॉर्डिंग हमें देखो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी पता लग जाएगी। अगर मान लीजिए यहाँ पे कोई वैल्यू है फिफ्टी, तो हम कहेंगे स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी इसकी फिफ्टी है।
और आप कहोगे इसका वेट बल्ब टेम्परेचर कितना है, हम देखेंगे यहाँ पे, देखो इन दोनों के बीच ये देखो 70 और 80, इन दोनों के बीच में 75, मैं कह दूंगा 75 है जी वेट बल्ब टेम्परेचर। और इसकी एंथैल्पी बताओ कितनी है, एंथैल्पी बताने के लिए हम ये इसके साथ मैच करते यहाँ चले जाएंगे और यहाँ पे जो वैल्यूज लिखी होंगी एंथैल्पी की वो वाली वैल्यू मान लीजिए यहाँ पे 2250 लिखी हुई है, ऐसे ही कुछ बोल देता हूँ बच्चा 2250, तो ये इसकी वैल्यू क्या आ गई 2250, तो एंथैल्पी की वैल्यू निकल आई, वेट बल्ब टेम्परेचर की लाइन आ गई। तो हमें क्या चाहिए, हमें यही चीजें चाहिए। इवन ड्यू पॉइंट टेम्परेचर भी निकाला जा सकता है। अगर हम इसी को इसके साथ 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 आते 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 और यहां आ जाएं, यहां आ जाएं और इसके नीचे वाला ड्राई बल्ब टेम्परेचर हमें पता लग जाए ना, ये वाला मान लीजिए 45 है, तो ये इस कंडीशन वाली हवा का ड्यू पॉइंट टेम्परेचर 45 होगा। इस वाली कंडीशन, कौन वाली कंडीशन, ये वाली कंडीशन वाली हवा का ड्यू पॉइंट टेम्परेचर कितना होगा, वो हमारे पास होगा 45 डिग्री, 45 डिग्री। तो हम इससे निकाल सकते हैं, इससे हम निकाल सकते हैं कि हमारे पास वैल्यू कितनी आ रही है। तो अब आई होप कि ये चार्ट आपको समझ आ गया होगा, चार्ट समझ आ गया होगा। इस चार्ट को आप बना सकते हैं मेरे साथ साथ और ये वैल्यूज लिख सकते हैं। अब हम आते हैं कि हम एक्चुअल चार्ट हमारे पास ये है, हमारे पास देखिए एक्चुअल चार्ट। एक्चुअल चार्ट में वही सारा कुछ होगा। देखो वेट बल्ब टेम्परेचर, यहाँ पे ड्राई बल्ब टेम्परेचर वाली लाइंस आ जाएंगी, ड्राई बल्ब वाली आ जाएंगी, यहाँ पे स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी वाली आ जाएगी। ओके, यहाँ पे देखो हाँ ये वाला, ये एंथैल्पी वाला भी आ जाएगा और रिलेटिव ह्यूमिडिटी वाली देखो ये वाली लाइन आ जाएगी, रिलेटिव ह्यूमिडिटी वाली आ जाएगी। ये सारी लाइंस इस तरह से काम करती हैं। तो अभी साइक्रोमेट्री को हम समझेंगे, बड़े आराम से समझेंगे और इसमें वैल्यूज लेंगे, न्यूमेरिकल करेंगे, ये सारा कुछ हम करेंगे।